हलो हैं वैलकम गाइज दिस इस रिंद फॉम डिकेट्ट डॉट कॉम और गाइज आज की इस एपसिर में आपको बताने वाला हूं कि आप टेक्स्ट आप या फिर लैप टॉप का यूज करते हुए इंस्टाग्राम पे फोटोज कैसे अपलोड कर सकते हैं देखिए मोबाइल से तो बहुत ही इजी होता है फोटोज को अपलोड करना इंस्टाग्राम पे थूप करते हैं तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हम फेस करते हैं यदि हमें पता नहीं होता है कि कैसे क्या अपलोड कर सकते तो guys आज की इस episode में आपको बताने वाला हूँ कि आप laptop और desktop का use करते हुए Instagram पे फोटो जो हैं वो upload कर सकते हैं सबसे पहले आपको एक काम करना है keyboard से control shift आई प्रेस करना है या फिर आपको right click करना है और inspect करना है तो अभी यहाँ पे यह इस तरीके से आ गया है कि मैं already सब कुछ कर चुका था अगर ना कर चुके होते तो फिर कैसे करते इंस्पेक्ट करता तो यहाँ पे यह right side में आ गया है और यहाँ पे आपको कही सारे option मिल जाता है dog कि side होना चाहिए unlock into separate window यह separate windows में हो जाएगा coding आपकी जो दिखरी वह separate में होगी और यह वाली preview वाली वह एक अलग होगी और फिर dog to left यह left cure हो जाएगा फिर से यहाँ पे आएंगे dog to bottom हो जाएगा फिर इसके बाद में देखिए bottom में coding आ गई है इसके बाद में फिर यह right कर लेना है simple से मैं right में कर लेता हूँ अब भी देखिए यहाँ पे इस तरीके से आप सो रहा है बट कहीं पे भी photo upload करने का option नहीं मिल रहा है मैं अब यहाँ पे आपको एक option मिल ला होगा toggle device toolbar इस पे आपको click कर देना है या simply आपको sort keys का भी use कर सकते है control shift M भी आप कर सकते है control shift I से inspect element होता है control shift M से देखिए जैसे मैं toggle device toolbar पे हूँ वैसे इसकी sort keys भी so कर रहा है तो control shift M कर देखिए अभी मैं आ गया हूँ बट यहाँ पे अभी कोई ऐसा option so नहीं कर रहा है कि जिससे मैं photos को अपनी upload का सबों तो simple सी बात है यहाँ पे आप devices select कर सकते है कि आप iPhone पे open करना चाहते है iPad पे open करना चाहते है जैसे इसो open करना चाहते है वो devices यहां से select कर लेते हैं और guys इसके बाद में आपको simple से काम करना है space को कर दिना है reload यानि की refresh तो guys जैसे refresh करता हूँ तो यहां पे आपको plus का sign मिल जाता है जैसे कि जब हम mobile से करते हैं तो अभी plus के sign पे click करेंगे और इसो भी photo upload करनी वो यहां से आप select कर लो और इसको मैंने कर दिया तो अभी कुछ इस तरीके से photos आ गई edit में आएंगे तो एडिट का option भी में थोड़ा उद मिल जाता है ज्यादा कुछ तो नहीं मिलता है फिलाल तो अभी इसको अपने हिसाब से जारुदर manage कर सकते हैं और इसको rotate भी कर सकते हैं जैसे भी पाते हैं आपको तो आप यहां से अगर आप फिल्टर वगरा करना चाहते हो तो फिल्टर भी आप कर सकते हो तो यह देखिया आपको यहां पर कुछ ऐसे करके आपको मिल जाते हैं option तो अभी मैंने यह सेलेक्ट कर लिया है और इसके बाद में अजस्ट करता हूं next ओके और इसके बाद में just share कर देता हूं so guys photo जो है वो हो चुकी है share अभी आप यहां पर देख सकते हो यह share हो चुकी है photo और यहां पे just दिखा रहा है तो अभी इस तरीके से आप photos को जो है वो share कर सकते हो upload कर सकते हो Instagram पे अभी मैं यहां पे इसको करता हूं desktop preview और desktop preview करके देखता यह यहांने की जो हम share करना चाते है वो हो चुका है और इस तरीके से desktop या laptop कर यूज करके आप Instagram पे photos upload कर सकते हूं I hope guys थुला सा यह अलग topic था लेकिन जरूरी भी था उमीद करता हूं को अच्छा लगा वीडियो अच्छा लगा वीडियो जरूर करें वीडियो को share करें और अभी तक डीके वेब तक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डीके वेब तक को सब्सक्राइब कर दो तो चली गाइस मिलता है नेक्स एपसोड में तब तक के लिए बाबाए और थेंक्स बोचिंग